इस मॉड्यूल के अंदर हम speciation की डिफरेंट टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे कि speciation की टाइप्स कैसी हैं, कितनी किस्म की टाइप्स हैं और उनमें डिफरेंसेस क्या हैं। बेसिकली speciation की चार मेजर टाइप्स हैं। पहली जो टाइप है उसको एलोपैट्रिक speciation कहते हैं, दूसरी जो टाइप है peripatric, third type sympatric speciation और फोर्थ टाइप पैरापैट्रिक speciation. इस मॉड्यूल के अंदर हम पहली टाइप जो कि एलोपैट्रिक speciation है उसके बारे में देखेंगे। एलोपैट्रिक speciation क्या है? अगर एक पॉपुलेशन किसी बैरियर की वजह से सेपरेट हो जाती है दो पॉपुलेशंस के अंदर, तो क्योंकि यहाँ पे कोई फिजिकल बैरियर आ गया है, इस किस्म की speciation जो कि बैरियर की वजह से आए इसको एलोपैट्रिक speciation कहते हैं। ये फिजिकल बैरियर ये मोटरवे भी हो सकता है, ये कोई माउंटेन रेंज भी हो सकती है, ये कोई रिवर भी हो सकता है। तो ये जो परमानेंट बैरियर्स हैं ये एक पॉपुलेशन को दो पॉपुलेशन के अंदर डिवाइड कर देते हैं। अब अगर ये दो पॉपुलेशन जिस जो कि किसी बैरियर की वजह से एक दूसरे से सेपरेट हो गई हैं, एक लंबे अरसे तक ये एक दूसरे से सेपरेट ही रहें और इनमें जीन फ्लो ना हो, दोनों पॉपुलेशंस में जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो आपस में ब्रीड ना करें, जीन का एक्सचेंज ना हो, तो फिर अल्टीमेटली क्या होगा, ये दोनों पॉपुलेशंस के अंदर इतने ज़्यादा डिफरेंसेस आ चुके होंगे कि एक वक्त आएगा कि अगर इनको अपॉर्चुनिटी भी मिल जाए तो फिर भी ये आपस में एक दूसरे से ब्रीड नहीं कर पाएंगी, क्योंकि इनके अंदर इतने ज़्यादा जेनेटिक डिफरेंसेस आ चुके होते हैं कि ये इस जेनेटिक डिफरेंस की वजह से आपस में इंटरब्रीड करके फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स पैदा नहीं कर सकते। इस स्लाइड के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे एक स्पीशीज ए ये एक बैरियर की वजह से दो पॉपुलेशंस के अंदर डिवाइड हुई और इनके अंदर रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन हो गई। रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन से क्या मुराद है? रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन से मुराद है कि बैरियर होने की वजह से दोनों पॉपुलेशंस के मेंबर आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकते। जब आपस में इंटरब्रीड नहीं करेंगे तो डेफिनेटली इनमें जीन फ्लो नहीं होगा, जीन का एक्सचेंज नहीं होगा और अल्टीमेटली ये ए पॉपुलेशन दो पॉपुलेशंस के अंदर कन्वर्ट हो गई, एक इसमें पॉपुलेशन ए है और एक पॉपुलेशन बी। एलोपैट्रिक speciation की बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, जिसमें सबसे कॉमन एग्जांपल गैलापागोस फिंचेस की है। ये ख्याल किया जाता है कि शुरू शुरू के अंदर गैलापागोस के अंदर एक ही फिंच की स्पीशीज थी मेनलैंड के ऊपर।
ये जो फिंच थी जब ये गैलापागोस आइलैंड के अंदर गई तो वहाँ पे क्योंकि रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा थे, वहाँ पे फूड अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा थी और वहाँ पे बहुत सारे आइसलैंड थे, तो एक जब आइसलैंड पे कंपटीशन बढ़ा तो स्पीशीज़ एक से दूसरे और अल्टीमेटली जो है जितने भी अवेलेबल वहाँ पे आइसलैंड थे उनको उन्होंने अपना मस्कन बनाया, वहाँ पे उन्होंने रहना शुरू किया, ब्रीड करना शुरू किया। अब क्योंकि डिफरेंट आइसलैंड थे वहाँ पे जो फूड की अवेलेबिलिटी थी वो भी डिफरेंट थी, तो क्योंकि तमाम स्पीशीज़ जो है वो डिफरेंट किस्म की फूड कंज्यूम करती थी, इस वजह से नतीजा क्या हुआ कि फिंच की जो बीक थी उसका स्ट्रक्चर चेंज होना शुरू हुआ और अल्टीमेटली फूड की कंजम्पशन के हिसाब से इन फिंचेस का जो बीक का स्ट्रक्चर था वो भी मॉडिफाई हो गया और अल्टीमेटली फिंचेस की 15 स्पीशीज इवॉल्व हुई। ये कहा जाता है कि गैलापागोस आइलैंड के अंदर आज 15 स्पीशीज हैं। तो इनिशियली एक स्पीशीज थी, लेकिन अल्टीमेटली ये आइसोलेशन की वजह से 15 स्पीशीज इवॉल्व हुई। इस स्लाइड के अंदर आप देखें तो यहाँ पे स्टार्ट के अंदर एक कंटिन्यूस पॉपुलेशन दिखाई गई है। ये पॉपुलेशन एक ब्लू लाइन के ज़रिए जो कि एक बैरियर है, इस बैरियर ने इस पॉपुलेशन को दो हिस्सों के अंदर डिवाइड कर दिया। एक लंबे अरसे तक ये दोनों पॉपुलेशन एक दूसरे से दूर रही और इनके अंदर जीन फ्लो नहीं हुआ और अल्टीमेटली नतीजा क्या हुआ, लास्ट पे अगर आप देखें तो एक जो पॉपुलेशन थी वो दो पॉपुलेशन के अंदर डिवाइड हुई और अल्टीमेटली ये पॉपुलेशन दो इंडिपेंडेंट स्पीशीज के अंदर कन्वर्ट हो गई। तो एलोपैट्रिक speciation के अंदर एक स्पीशीज किसी ज्योग्राफिकल बैरियर की वजह से दो स्पीशीज के अंदर स्प्लिट कर जाती है।